मॉर्निंग क्लास आज हम पढ़ने जा रहे हैं बैक्टीरिया का क्लासिफिकेशन। सबसे पहले बैक्टीरिया को कौन से क्लासिफिकेशन में डिफाइन किया गया था? तो आर एच व्हिटेकर ने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था, जिसमें सबसे पहले आपके मोनेरा जिसमें बैक्टीरिया को रखा गया था, जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते थे, फिर आर्किया, फिर यूकैरिया, तीन क्लास, तीन क्लासेस। Then Eukarya में प्रोटिस्टा, एनिमिलिया, फंजाई और प्लांटी, ऐसे डिफाइन किया गया था। तो ये आपका फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन जो सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेबल है। तो बैक्टीरिया होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं। कार्ल वूज और जॉर्ज फैक्स फॉक्स ने 1977 में डिस्कवर्ड किया था कि आर्की बैक्टीरिया मोनेरा है, उसको अलग अलग टाइप ऑफ डिस्टिंक्ट ग्रुप में बांटा जाता है, जो है आर्की बैक्टीरिया जो प्रिमिटिव बैक्टीरिया होते हैं, you bacteria जो ट्रू बैक्टीरिया होता है। अब हम समझ लेते हैं आर्की बैक्टीरिया और you bacteria में क्या अंतर होता है। आर्की बैक्टीरिया होते हैं वो सबसे पहले एंशिएंट, सबसे पुराने, जो सबसे पहले लिविंग ऑर्गेनिज्म थे वो आर्की बैक्टीरिया थे, स्मॉल थे। और ये क्या होता है, एक्सट्रीम टॉलरेंट होते हैं हीट, कोल्ड, पीएच। ये मतलब कोई भी पीएच पे सर्वाइव कर जाते हैं, हीट कंडीशन पे भी स्टेबल रहते हैं, क्योंकि इनकी किस वजह से रहते हैं, मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर। अब इनके मेम्ब्रेन में सबसे स्पेशल करेक्टर क्या होता है, branch lipid chain and ether. सबसे जब आप मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर पढ़ेंगे तो जो फैटी एसिड से आपकी बाइलिपिड लेयर बनी हुई रहती है, जिसमें अनसेचुरेशन ज़्यादा होने के कारण वो मेम्ब्रेन होती है वो फ्लेक्सिबल होती है, जिसके कारण वो इजीली किसी भी टेम्परेचर पे इजीली सर्वाइव कर पाती है। और ये तीन टाइप ऑफ बैक्टीरिया से बने हुए होते हैं। आर्की बैक्टीरिया को फर्दर क्लासीफाई किया जाए तो मैथेनोजेंस, हेलोफाइल्स और थर्मोएसिडोफिल्स। मैथेनोजन बैक्टीरिया कौन से होते हैं? सबसे पहले मैथेनोजेंस जो मैथेन गैस रिलीज करते हैं, ये ऑब्लिगेट एनारोब्स होते हैं। ऑब्लिगेट एनारोब्स मतलब ये ऑक्सीजन की एब्सेंस में सर्वाइव करते हैं। ऑक्सीजन इसके लिए एक पॉइजन की तरह काम करती है। यदि हम इसे ऑक्सीजन वाली कंडीशन में रख देंगे तो ये वहाँ पे सर्वाइव नहीं करते हैं, ठीक है। और ये क्या करते हैं, एच टू ओ और सी ओ टू को मीथेन में कन्वर्ट करते हैं। तो आपके बायोगैस फर्मेंटर होते हैं वो इसी पे प्रेजेंट होते हैं। और नेचुरली मैथेनोजेंस जो आपके कैटल्स होते हैं उनके स्टमक में और उसके रूमन्स में पाए जाते हैं, जहाँ पे ये मीथेन गैस को रिलीज़ करते हैं। जो आपका सेलुलोज होता है उसको डाइजेस्ट करते हैं, उसमें मीथेन गैस बनाते हैं। तो इसका जो एग्जाम्पल है वो है मैथेनोबैक्टीरियम, मैथेनोकोकस।
आप हेलोफाइल्स, हेलोफाइल्स का मतलब ये होता है कि जो बैक्टीरिया जो सॉल्टी कंडीशन में रहते हैं, सलाइन कंडीशन में रहते हैं, ये हाई कंसंट्रेशन ऑफ साल्ट पे भी सर्वाइव कर जाते हैं और इनको ये they would kill most other bacteria और ये दूसरे बैक्टीरियाज को भी किल कर सकते हैं। और ये क्या करते हैं, सॉल्ट को यूज़ लेते हैं एटीपी को जनरेट करने के लिए। तो ये सबसे डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है इसकी। और फिर हम बात करते हैं थर्मोएसिडोफिल्स की। थर्मोएसिडोफिल्स होते हैं जो एक्सट्रीमली एसिडिक कंडीशन में रहते हैं। पीएच होती है इसकी लेस देन टू, जहाँ पे बहुत कम बैक्टीरिया सर्वाइव कर पाते हैं और ये हाई टेम्परेचर 110 डिग्री सेल्सियस पे भी सर्वाइव कर पाते हैं और ये हॉट सल्फर स्प्रिंग्स में सर्वाइव करते हैं। अब थर्मोएसिडोफिलस का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है थर्मस एक्वेटिकस, जिससे आपका टैक पॉलीमरेज निकला है। टैक पॉलीमरेज आपकी PCR reaction, polymerase chain reaction में यूज़ करता है। तो थर्मोएसिडोफिल्स का जो सबसे अच्छा एग्जाम्पल है वो है थर्मस एक्वेटिकस। अब हम बात कर लेते हैं ट्रू बैक्टीरिया की। ट्रू बैक्टीरिया हमने क्यों बोला है कि यूनिसेलुलर होते हैं, क्लोरोफिल फ्री प्रोकैरियोटिक्स होते हैं जो बाइनरी फिजन से रिप्रोड्यूस करते हैं और इनमें रिजिड सेल वॉल होती है और कुछ में नहीं होती है। और ये इसमें क्या होता है, मूवमेंट होता है, सेल वॉल ट्रू होती है और इनमें तीन कैटेगरीज में बांटा गया है इसको। वो है आपके possess rigid cell wall, eubacteria जो सबसे रिजिड सेल वॉल रहते हैं, motile form move by mean of flagella, जो फ्लैजिला की हेल्प से मूवमेंट करते हैं। फिर है मिक्सो बैक्टीरिया, इसमें रिजिड सेल वॉल एब्सेंट होती है, chief cell organelles of locomotion, और ये क्या करते हैं, ग्लाइडिंग मोशन एग्जिबिट करते हैं। फिर है आपका स्पायरोकीट्स। स्पायरोकीट्स होते हैं जो रोटेटरी मोशन से इजीली आप मतलब इजीली मूवमेंट कर पाते हैं, जो आपके स्पायरो स्पायरोटोको स्ट्रेप्टोकोकस वगैरह स्पायरोकीट्स होते हैं। अब बैक्टीरिया में प्लांट के क्या कैरेक्टर होते हैं? प्लांट और बैक्टीरिया में कुछ सिमिलैरिटी पाई जाती है। सबसे पहले प्लांट की सेल में सेल वॉल प्रेजेंट होती है, बैक्टीरिया में भी सेल वॉल प्रेजेंट होती है। प्लांट में क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है जो फोटोसिंथेसिस करता है, बैक्टीरिया भी क्लोरो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं और कीमोसिंथेटिक भी होते हैं। ये भी अपना खुद का फूड बना सकते हैं सी ओ टू को लेकर, एच टू ओ को लेकर और एच टू एस को लेकर। और ये भी cell structure and reproduction methods are like other thallophytes, जैसे बाइनरी फिजन होता है वैसे ही प्लांट्स में, लोअर प्लांट्स में आपको फिजन फिशन सब दिखाई देगा, ठीक है।